हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे class 3rd हिंदी का चैप्टर 1 कक्कू। नाम है उसका कक्कू। कक्कू माने कोयल होता, लेकिन यह तो दिन भर रोता, इसलिए हम इसे चिढ़ाते कहते इसको सक्कू। नाम है उसका कक्कू। तो एक बच्चे के बारे में बात की गई है जिसका नाम है कक्कू। तो कक्कू का मतलब जो है वो कोयल होता है। कोयल को प्यार से कक्कू बोल सकते हैं हम। लेकिन ये जो है ना, ये जो बच्चा है जिसका नाम कक्कू है, ये तो दिन भर रोता रहता है, इसलिए हम इसको सक्कू कह के बुलाते हैं। मगर इसका नाम क्या है? कक्कू है इसका नाम, मगर हम चिढ़ा के इसे सक्कू बोलते हैं। कोयल माने मिश्री जैसी, मीठी जिसकी बोली, यह तो जाता भड़क, करो चप इससे तनिक ठिठोली। मतलब कोयल जो होती है उसकी तो बोली जो होती है वो मिश्री जैसी, मिश्री जैसी होती है। इसका मतलब होता है कि कोयल जब बोलती है तो बड़ी मीठी उसकी आवाज़ लगती है, बड़ी अच्छी लगती है। मगर इसका नाम भी कक्कू है इस बच्चे का, मगर इससे ज़रा सी भी ठिठोली मतलब ज़रा सा भी मजाक करो। तनिक ठिठोली का मतलब हो गया ज़रा सा भी अगर हम इससे मजाक करें तो ये तो भड़क जाता है, मतलब गुस्सा हो जाता है। इसलिए तो कभी-कभी हम कहते इसको भक्कू, नाम है इसका कक्कू। तो भड़क से हमने भक्कू बना दिया, इसलिए हम इसे कभी-कभी भक्कू कहते हैं क्योंकि एकदम से भड़क जाता है। मगर इसका असली नाम क्या है? असली नाम तो इसका कक्कू है। कक्कू वह जो गाना गाए, बात बात में जो चिढ़ जाए, रहता मुँह जो सदा फुलाए, गाना इसको जरा ना आए, ऐसे झगड़ा लू को अब से क्यों ना कहें हम झक्कू, नाम है इसका कक्कू। तो कक्कू क्या होती है? कक्कू तो गाना गाती है, मतलब कोयल गाना गाती है। मगर ये वाला जो कक्कू है ये तो बात बात पर चिढ़ जाता है, मुंह फुलाकर बैठ जाता है और गाना तो इसको ज़रा सा भी गाना नहीं आता। तो ऐसा जो झगड़ालू है इसको हम झगड़ालू से क्या कहने लगे? झक्कू ना कहने लगे। मगर नाम तो क्या है इसका? नाम है इसका कक्कू। तो मतलब वही है कि किस तरीके से बच्चे एक दूसरे के नाम बनाते रहते हैं, वही इसमें कहा गया है। नाम ही नाम। तुम अपना नाम लिखो और बताओ कि तुम्हारे नाम का क्या मतलब है। तो आप अपना नाम लिख सकते हैं, जो भी आपका नाम है, और आप अपने नाम का मतलब बता सकते हैं। तो सपोज़ करिए आपका नाम है प्रिया। तो प्रिया का मतलब होता है जो बहुत ही ज़्यादा प्यारा होता है, बहुत ही प्यारी होती है जो। तो आप ऐसे लिख सकते हैं, मेरा नाम प्रिया है और इसका मतलब होता है जो बहुत प्यारा होता है, सबको पसंद जो होता है।
तुम्हारे कितने नाम? तो जैसे कि प्यार वाला नाम प्रिया से प्रियू हो सकता है, चिढ़ाने चिढ़ाने वाला नाम तो कुछ भी हो सकता है तो कुछ भी बोल सकते हैं, प्रियड़ी वगैरह बच्चे बोलते रहते हैं ना एक दूसरे को। दोस्त क्या कहते हैं, प्रियू या कुछ भी बोल सकते हैं, है ना? तो ऐसे करके लिख सकते हैं। सोचो और लिखो कि किस किस को नीचे दिए गए नामों से क्यों बुलाया जाता होगा। गप्पू गप्पू तो जो मोटे से बच्चे होते हैं क्यूट से, उनको प्यार से बुलाते हैं। भोली भी प्यार से, छुटकी, गोलू, ये सारे के सारे जो है ना वो प्यार से बुलाए जाने वाले नाम होते हैं। भक्कू, झक्कू, ये सब तो मतलब झगड़ालू जो होते हैं, भक्कू मतलब जो बिगड़ते रहते हैं, झक्कू जो झगड़ालू होते हैं, गप्पू जो मोटे से होते हैं। तो आप किस किस दोस्त को बोलते हैं आप नाम लिख सकते हैं। कविता का समय। कक्कू वह जो सदा हंसाए, रोना उसको ज़रा ना भाए। भाई लिख सकते हैं यहाँ पर। चिड़िया के संग गाना गाए, संग मोर के नाचे जाए, इसलिए तो कभी कभी हम कहते उसको गप्पू। ठीक है, ये हो जाएगा। कक्कू क्या है? कक्कू कोयल जैसा क्यों नहीं है, लिखो। तो कक्कू कोयल जैसा नहीं था क्योंकि वह भड़क जाता था और वो गाना अच्छा नहीं गाता था। वो भड़क भी जाता था और गाना भी अच्छा नहीं गाता था। तो रेलगाड़ी में आप अपने दोस्तों के नाम लिख सकते हैं बस। और इसमें अब चैप्टर हमारा हो गया है पूरा ख़त्म। पोएम का हमने मीनिंग समझ लिया और इसके जो एक्सरसाइज थी वो भी हम लोगों ने देख ली पूरी की पूरी। तो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करिए। Thank you.